दोस्तो इस अकेली इंसान ने लगभग 1300 एकर का पुरा फॉरेश्ट खड़ा कर दिया मिली है दो फॉरेश्ट मैंड उप इंडिया जाधो पायेंग से 1979 की बाद है जब जाधो जी 19 साल के थे वो तभी गाउ के नदी के पास कुछ धूप की वज़े से मरे हुए सापू को देखते है और तब सिर्फ 20 बांबू के पेड लगाते है ताकि कोई धूप में न जुल से और दोस्तो उस दिन से आज तक वो लगातार पेड लगाते जा रहे है जो आज पूरा 1300 एकर में फैला फॉरेश्ट बन चुका है जिसमें आज एलिफंट्स, टाइगर, लिनोसोर्स ऐसे 100 से ज्यादा प्रजा दिया रहती है इन्हें के एक्ट्राइडिनरी बर्थ के लिए 2015 में पदमश्री अवार्ड से भी नवाजा गया है